Hello students, welcome to my YouTube channel. आज का हमारा टॉपिक है Lichen. Lichen का फॉर्मेशन fungus और algae के सिम्बायोटिक एसोसिएशन की वजह से होता है। सिम्बायोटिक एसोसिएशन क्या है? तो सिम्बायोटिक एक रिलेशनशिप है दो डिफरेंट ऑर्गेनिजम्स के बीच जिसमें दोनों को फ़ायदा होता हो। सिंपली हम कह सकते हैं कि जब fungus और algae आपस में मिलते हैं और मिल कर के सिम्बायोटिक एसोसिएशन शो करते हैं तब उसे हम Lichen कहते हैं। fungus algae को शेल्टर एंड वाटर प्रोवाइड करता है और algae fungus को फूड प्रोवाइड करता है। Because जो algae है वो कार्बोहाइड्रेट बनाता है with the help of photosynthesis, जिसको यूटिलाइज करता है फंगल, ठीक है। एंड वही fungus जो वाटर एब्जॉर्ब करता है वो मिलता है algae को। Lichen में जो फंगल का पार्ट होता है उसको माइकोबायोन्ट्स कहते हैं और जो नॉन फंगल पार्ट होता है उसको फोटोबायोन्ट्स कहते हैं। ये थैलोइड नेचर के होते हैं, यानी इनमें stem, leaf and true root वाला सिस्टम नहीं होता। On the basis of the structure of thalli इनको थ्री types में डिवाइड किया गया है, that is crustose, foliose and fruticose. World के डिफरेंट रीजन में लगभग 400 जेनरा एंड 15,000 स्पेसीज Lichens के पाए जाते हैं। ये मोस्टली उस जगह पर बहुत अच्छे ग्रो करते हैं जहाँ पर लेस पॉल्यूशन होता है और बहुत ज़्यादा मॉइस्चर जो है अबेंडेंट अमाउंट में मॉइस्चर प्रेजेंट हो। कुछ स्पेसीज जैसे कि क्लैडोनिया रेंजीफेरिना, ये जो है बहुत ही एक्सट्रीम कोल्ड कंडीशन में भी ग्रो कर पाते हैं, जैसे कि Arctic tundras and Antarctic region जो है वहाँ पर ग्रो करते हैं। इंडिया की बात करें तो ये जो ईस्टर्न हिमालयन रीजन है वहाँ पर बहुत ज़्यादा अमाउंट में ग्रो करते हैं। जितने भी Lichens हैं वो हाईली पॉल्यूटेड एरिया में कभी भी देखने को नहीं मिलते, यानी इंडस्ट्रियल एरिया जहाँ पर है वहाँ पर वो नहीं देखने को मिलते, या जहाँ थोड़ा भी पॉल्यूशन है वहाँ इनका ग्रोथ जो है बहुत स्लो होता है। Depending on the growing region, यानी वो किस जगह पर ग्रो कर रहे हैं उसके बेसिस पर Lichens को तीन ग्रुप में बांटा गया है। नंबर वन है कॉर्टिकोल्स। इनमें वैसे Lichens आते हैं जो कि बार्क ऑफ ट्रीज़ में ग्रो करते हैं, जो सब ट्रॉपिकल एंड ट्रॉपिकल रीजन जो है वहाँ ग्रो करने वाले Lichens आते हैं। सेकेंड है सैक्सिकोल। इसमें वो Lichens आते हैं जो रॉक्स पर ग्रो करते हैं या फिर कोल्ड क्लाइमेट में ग्रो करते हैं।
थर्ड है टेरिकोल्स। इसमें जो Lichens आते हैं उनका ग्रोथ सॉइल में या हॉट क्लाइमेट या ड्राई समर जो सीज़न होता है उसमें होता है। तो ये थे Lichens के बारे में कुछ इंपॉर्टेंट बातें। आई होप आपको वीडियो अच्छी लगी हो।